Hey sweeties, welcome to cute BL explanation and thank you उन व्यूअर्स का जिन्होंने चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब किया। और अगर अब तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस भी कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप लोग को मिल सके। Today I am gonna share with you final part of this series और सीरीज का नाम तो आप लोगों को थंबनेल देखकर पता ही चल गया होगा। So let's go to start the explanation. Episode की शुरुआत में तोगवा नोजू के सामने अपने घुटनों पर बैठा हुआ था और अपनी उस मिस्टेक के लिए माफी मांग रहा था। नोजू उससे कुछ कहने वाला था लेकिन तोगवा उसे मना कर देता है और कहता है मुझे माफ कर दीजिए, मैं पहले से भी और ज्यादा हार्ड वर्क करूंगा, प्लीज मुझे अपने लिए काम करने दीजिए, प्लीज हमारे इस बॉस और एम्प्लॉय के नॉर्मल रिलेशनशिप से ही रहने दीजिए, मैं आपसे इस डिफिकल्ट रिक्वेस्ट के लिए माफी मांगता हूँ। ये कहने के बाद वो अपने रूम में चला जाता है और नोजू भी अपने घर वापस चला जाता है। नेक्स्ट सीन में हम मॉर्निंग अलार्म सुनते हैं। नोजू उस मॉर्निंग अलार्म को ऑफ करता है। इसके बाद हम तोगवा को देखते हैं जो ऑफिस जाने के लिए रेडी हो रहा था। फिर हमें टेबल पर एक हैंड वॉच दिखाई जाती है। दूसरी तरफ नोजू भी ऑफिस जाने के लिए तैयार हो रहा था। नेक्स्ट सीन में नोजू ऑफिस आता है। सभी उसे गुड मॉर्निंग विश करते हैं। तोगवा भी उसे ऑकवर्डली ग्रीट करता है। नोजू भी उन सभी को रिप्लाई करता है और अपने प्लेस पर आकर बैठ जाता है। तो देखता है उसके टेबल पर एक हैंड वॉच रखी हुई थी। हाँ, ये नोजू की ही वॉच थी जिसे वो कल तोगवा के घर पर ही भूल गया था। नोजू उस वॉच को देखकर सोचने लगता है कि उसने एक बार तोगवा से कहा था कि वो उसकी चीजें सबके सामने वापस न किया करे। इसके बाद तोगवा उसके पास एक फाइल लेकर आता है और पूछता है मैंने आपको आज सुबह सेल कार्ड सेंड किया था, क्या आपने वो चेक किया? नोजू कहता है I am sorry, लेकिन मैंने उसे अब तक देखा नहीं है। तोगवा कहता है ठीक है, जब आप उसे चेक कर लें तो उन्हें ईमेल कर दीजिएगा और उसे डॉक्यूमेंट की फाइल देता है और वहाँ से चला जाता है। नोजू फिर सोचने लगता है मैं ऑलमोस्ट फोर्टी का हूँ और वो थर्टी का, मैं एक लड़का हूँ और वो भी एक लड़का है, मैं उसका बॉस हूँ और वो मेरा एम्प्लॉय है जो मेरे अंडर वर्क करता है। हाँ, हम बॉस और एम्प्लॉय हैं और मैं सिर्फ उसका बॉस ही हूँ। इसके बाद नोजू तोगवा से लंच के लिए पूछता है लेकिन तोगवा मना कर देता है और कहता है मैं दूसरे एम्प्लॉयज के साथ जा रहा हूँ। तभी वहाँ किरिसीमा आती है और नोजू से कहती है क्या हुआ, क्या तुम थक गए हो? नोजू कहता है not really. किरिसीमा कहती है अच्छा तो क्या तुम आज डिनर के लिए फ्री हो? नोजू कहता है I guess मैं हूँ। किरिसीमा उससे फिर अच्छे रेस्टोरेंट के बारे में पूछती है। नोजू फिर अपने फोन पर रेस्टोरेंट के बारे में सर्च करता है। किरिसीमा उसे देखकर कहती है तुम अपना फोन चलाने में काफी एक्सपर्ट हो गए हो। नोजू स्माइल करता है। नेक्स्ट सीन में नोजू बाहर जा रहा था, तभी बाहर से तोगवा और कुछ एम्प्लॉयज बिल्डिंग के अंदर आ रहे थे। नोजू उन लोगों की तरफ देखता है और वहाँ से चला जाता है। इसके बाद नोजू और किरिसीमा एक रेस्टोरेंट में होते हैं। किरिसीमा उससे कहती है तुम पीस ऑफ आर्ट हो। नोजू कहता है क्या कहा? किरिसीमा कहती है कुछ नहीं। फिर नोजू कहता है क्या बात है, क्या तुम्हें किसी चीज की जरूरत है? किरिसीमा फिर उसे न्यू डिपार्टमेंट के बारे में बता जो एक डिजिटल डिपार्टमेंट था। किरिसीमा नोजू को उस डिपार्टमेंट का लीडर बनने को कहती है।
और उस न्यू डिपार्टमेंट की बिल्डिंग ठीक स्टेशन के सामने ही है। नोजू कहता है वो न्यू बिल्डिंग? किरिशिमा कहती है हाँ। वेल मुझे ज्यादा एक्सपेक्टेशन तो नहीं थी, लेकिन फिर भी मैं यहाँ तक पहुँची। नोजू कहता है ठीक है, मैं इस बारे में सोच कर बताऊंगा। किरिशिमा कहती है नो वे, क्या तुम इस बारे में भी सोचना चाहते हो? नोजू कहता है क्या क्या मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए? किरिशिमा कहती है नहीं, ऐसी बात नहीं है, that's fine, लेकिन तुम बहुत अजीब हो। नोजू कहता है मैं क्या हूँ? इसके बाद नेक्स्ट सीन में नोजू ऑफिस में होता है और तोगवा की तरफ देख रहा होता है। तभी वहाँ एक एम्प्लॉय है और नोजू से कहती है क्या आप फ्राइडे नाइट को फ्री हैं? हम कंपटीशन जीतने की खुशी में एक पार्टी कर रहे हैं। नोजू कहता है दिस फ्राइडे को। वो एम्प्लॉय कहती है हाँ प्लीज आप आइएगा, मिस्टर तोगवा भी उस पार्टी में आ रहे हैं। नोजू कहता है ठीक है। ये सुनकर वो एम्प्लॉय खुश हो जाती है और वहाँ से चली जाती है। नोजू भी तोगवा की तरफ देखने लगता है, लेकिन तोगवा अपने काम में बहुत बिजी था। नेक्स्ट सीन में सभी रेस्टोरेंट में होते हैं जहाँ पार्टी रखी गई थी। नोजू भी उस पार्टी में पहुँचता है। सभी ड्रिंक कर रहे होते हैं। तभी नोजू नाकामुरा से कहता है तुम बस नाकामुरा ही हो। नाकामुरा कहता है हाँ, I am just Nakamura. इसके बाद दो लड़कियां नोजू की तरफ देखती हैं और कहती हैं please dear God mister Nozu को सिंगल रखना। तभी वहाँ एक एम्प्लॉय आता है और उन लड़कियों को बताता है मैंने एक र्यूमर सुनी है कि मिस्टर नोजू का ट्रांसफर न्यू डिपार्टमेंट में होने वाला है, न्यू ऑफिस बिल्डिंग है। ये सुनकर उन लड़कियों को शौक लगता है। वो लड़कियां कहती है ऐसा नहीं हो सकता। वो पर्सन कहता है ये जस्ट र्यूमर है। वो लड़कियां कहती है लेकिन अगर ये सच हुआ तो हम मिस्टर नोजू को नहीं देख पाएंगे। ये बात तोगवा भी सुन रहा था जो उन लोगों के सामने ही बैठा होता है। फिर हम नोजू को देखते हैं जो नाकामुरा से कहता है क्या तुम मुझे अपनी ड्रिंक की ग्लास दे सकते हो? नाकामुरा कहता है मैंने ये ऑलरेडी पी लिया है। नोजू कहता है कोई बात नहीं, ये ड्रिंक अच्छी लग रही है और उसके हाथ से वो ग्लास ले लेता है और ड्रिंक करने लगता है। अचानक तभी तोगवा आता है और उसके हाथ से वो ड्रिंक की ग्लास वापस ले लेता है और कहता है ये वाइन इन्हें मत पीने दो, ये बहुत स्ट्रॉन्ग है। फिर तोगवा नोजू से कहता है आपको जल्दी घर वापस जाना चाहिए। नोजू कहता है लेकिन अभी तो ट्रेनें चल रही है। तोगवा कहता है नहीं, लेकिन आप ऑलरेडी ड्रंक हो चुके हैं, आपने इससे पहले इतनी ड्रिंक कब की थी? चलिए मैं आपके लिए टैक्सी पकड़ता हूँ। नोजू कहता है लेकिन तोगवा उसकी बात नहीं सुनता है और उसे उठाकर वहाँ से बाहर ले जाता है। इसके बाद दोनों रेस्टोरेंट से बाहर आ रहे होते हैं। तभी नोजू सीढ़ियों पर स्लिप कर जाता है, लेकिन तोगवा उसे संभाल लेता है और गिरने से बचा लेता है और पूछता है क्या आप ठीक हैं? नोजू कहता है I am sorry. तोगवा कहता है प्लीज बी केयरफुल। इसके बाद नेक्स्ट सीन में दोनों टैक्सी का वेट कर रहे थे, लेकिन वहाँ एक भी टैक्सी नहीं आती है। फिर तोगवा नोजू से पूछता है क्या सच में आपका ट्रांसफर न्यू डिपार्टमेंट में होने वाला है? नोजू कहता है तो तुमने भी सुन लिया, लेकिन ये अभी तक ऑफिशियल नहीं हुआ है। तोगवा कहता है लेकिन ये अच्छा है, वो बिल्डिंग स्टेशन के पास है। नोजू कहता है मैं ट्रेन से घर चला जाऊंगा, तुम चले जाओ। तोगवा कहता है आप ठीक से खड़े भी नहीं हो पा रहे हैं, आप ट्रेन से जाना चाहते हैं, ये डेंजरस है। नोजू कहता है मुझे कल ऑफिस जाने से पहले मिस्टर ओनो से मिलना है, तब तक मैं तुम्हारी केयर में रहूंगा। तोगवा कहता है ठीक है, गो होम सेफली।
इसके बाद नोजू सोचने लगता है अच्छा यही होगा कि मैं टाइम के साथ पहले की तरह ही वापस नॉर्मल बॉस बन जाऊं। यही सोचते हुए वो आगे बढ़ता है और चलते चलते काफी दूर आ गया था। फिर वो तोगुआ की वॉइस सुनता है तो पीछे मुड़कर देखता है। तोगुआ उसी की तरफ आ रहा था और उसे रुकने को कहता है। फिर कहता है I am sorry, मैं आपको भूल गया था, और उसे एक अम्ब्रेला देता है और कहता है आपके स्टेशन पहुंचने तक बारिश हो सकती है तो इसे आप रख लीजिए। नोजू कहता है तो तुमने मेरे लिए इतनी मुसीबत उठाई और ये अम्ब्रेला देने के लिए यहाँ तक आए। तोगुआ कहता है मेरे पास एक्स्ट्रा है तो आप मेरी चिंता मत कीजिए। ऐसा कहकर वो वापस चला जाता है। नोजू वहीं कहता है और उस अम्ब्रेला को देखने लगता है और फिर उस मोमेंट को याद करने लगता है जब बारिश हुआ करती थी तो तोगुआ इसी तरह उसे अपना अम्ब्रेला दे दिया करता था। फिर हमें एक फ्लैशबैक दिखाया जाता है जिसमें नोजू ऑफिस के बाहर खड़ा हुआ था और बारिश हो रही थी। तभी वहाँ तोगुआ आता है तो एक अम्ब्रेला देता है। नोजू कहता है तो तुम फिर से दो अम्ब्रेला लेकर आए हो। तोगुआ कहता है वो इसलिए क्योंकि आप कभी भी अम्ब्रेला लेकर नहीं आते हैं। नोजू कहता है तुम्हारा thanks जो तुम ऑफिस के बाहर भी मेरा इतना ध्यान रखते हो। तोगुआ कहता है मुझे आपकी हेल्प करना पसंद है। और यहीं पर ये फ्लैशबैक खत्म हो जाता है। फिर नोजू कहता है अगर मैं अपनी पैसिव सेल्फ में वापस चला गया तो तोगुआ मेरे लिए कभी भी स्माइल नहीं करेगा। और यही सोचकर वो वहीं पर रुक जाता है और कहता है मैं ये नहीं चाहता। इसके बाद वो वापस रेस्टोरेंट की तरफ भागने लगता है और सोचने लगता है मैं सिर्फ उसका बॉस नहीं हो सकता, मैं उसकी क्यूट स्माइल देखना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि वो फिर से मुझ पर गुस्सा करे, मैं चाहता हूँ कि वो मेरे लिए रोए, मैं उसमें वो सारे ह्यूमन इमोशंस देखना चाहता हूँ। फिर वो भागते हुए तोगुआ के पास पहुँचता है। तोगुआ उसे ऐसे देखकर घबरा जाता है और पूछता है मिस्टर नोजू आप ठीक तो है ना, क्या हुआ, आप वापस क्यों आ गए? नोजू फिर अपनी हाँफती हुई वॉइस में कहता है मैं भी तुम्हें पसंद करता हूँ और इतना पसंद करता हूँ कि तुम्हारे लिए मर भी सकता हूँ। सॉरी, मैं बस तुम्हारा बॉस बनना चाहता था लेकिन मैं ये नहीं कर पाया। मैंने बहुत कोशिश की थी लेकिन मैं हार गया। तुम हमेशा से हर दिन मेरे लिए बहुत कुछ करते आए हो लेकिन मैंने सिर्फ इग्नोर ही किया है। I am so sorry. तभी तोगवा कुछ लोगों की रेस्टोरेंट से बाहर आने की वॉइस सुनता है और नोजू को एक सेकंड के लिए चुप होने को कहता है। फिर उसे रेस्टोरेंट के दूसरी तरफ लेकर चला जाता है और कहता है मिस्टर नोजू आपको मेरे ऊपर दया आ रही है ना, इसीलिए आप ऐसा कर रहे हैं। नोजू कहता है तुम क्या कह रहे हो? तोगवा कहता है या फिर ये शायद दया नहीं है, आप मेरे आंसुओं को देखकर पिघल गए हैं। अगर ऐसी बात है तो मेरी चिंता मत कीजिए। I am sorry कि मैंने आपके साथ ऐसा किया, लेकिन हम उसे टाइम के साथ भूल जाएंगे। नोजू कहता है मैं नहीं भूलूंगा और ना ही तुम्हें भूलने दूंगा और मैं भूलना भी नहीं चाहता उस पर्सन को जो हर दिन और हमेशा मेरी केयर करता है। ये बिल्कुल नहीं हो सकता कि मैं उसे भूल जाऊं। तोगुआ फिर चिल्लाकर कहता है मैंने कहा ना। नोजू कहता है ये कोई दया नहीं है, मैं डर गया था कि अगर तुम्हें ये बात बता दूंगा कि मैं तुम्हें पसंद करता हूँ तो उसके बाद क्या होगा, मुझे पता नहीं था, इसीलिए मैं बहुत डर गया था। सॉरी कि मैं फिर से भाग रहा था। कल तुम मेरे साथ नहीं रहोगे, ये मेरे और भी ज्यादा डरावना होगा। मैं तुम्हारा बॉस हूँ और मैं उतना यंग भी नहीं हूँ, मैं तुम पर बोझ।
या दाग बन सकता हूँ आगे चलकर। तोगवा फिर से वहाँ से जाने लगता है, लेकिन नोजू उसे रोक लेता है और कहता है लेकिन मैं उतना यंग जरूर हूँ कि मैं ये कह सकूँ कि ये बस एक एक्सक्यूज होगा। इसके बाद उसे हग कर लेता है और कहता है मैं तुम्हारे साथ न्यू हैप्पीनेस को एक्सपीरियंस करना चाहता हूँ जिसे तुमने अब तक नहीं जाना है। वो अच्छा हो या बुरा हो, मैं कॉन्फिडेंट हूँ कि मैं तुम्हारी लाइफ का एक पार्ट बन सकता हूँ। इसके बाद वो तोगुआ का फेस अपनी तरफ करता है और कहता है मैं तुम्हें पसंद करता हूँ। तोगुआ फिर उसे हग कर लेता है और रोने लगता है और कहता है मिस्टर नोजू मैं भी आपको पसंद करता हूँ और मैं सिर्फ यही नहीं चाहता कि आप मेरी लाइफ का एक पार्ट बने, मैं चाहता हूँ कि आप मेरी पूरी लाइफ बन जाइए। नोजू कहता है ठीक है। फिर दोनों एक दूसरे को किस करने वाले होते हैं, तभी अचानक कुछ लोगों की वॉइस सुनाई देती है और वो दोनों एक दूसरे से दूर हो जाते हैं और हंसने लगते हैं। फिर नोजू उसका हाथ पकड़ता है और दोनों वहाँ से रेस्टोरेंट की तरफ जाने लगते हैं। फिर तोगुआ नोजू से कहता है ये फनी नहीं है, आप ऑलमोस्ट फोर्टी के होने वाले हैं, आपको ज्यादा केयरफुल रहना चाहिए कि आप कहाँ अपना लव कन्फेस कर रहे हैं। नोजू और तुम तुम थर्टी के होने वाले हो, सो तुम इसे लेकर ज्यादा केयरफुल रहा करो कि तुम मुझे कहाँ लेकर जा रहे हो। तोगुआ स्माइल करता है और कहता है मिस्टर नोजू, एज गैपिंग होना और मिनोरिटी होना होम टाउन्स के डिफरेंट होने जैसा सेम है या फिर एक डिफरेंस बेसबॉल को चीयर करने जैसा है और ये कुछ नहीं है। तो फिर चलिए फाइट्स करते हैं और डिसएग्रीमेंट्स और ज्यादा नासमझी करते हैं और इसी तरह अपने रास्ते बनाते हैं जब तक कि हम एटीज के ना हो जाएं। नोजू कहता है उसके बाद क्या, जब हम 81 के हो जाएंगे? तोगुआ हंसने लगता है और कहता है मैं अपना बैग लेकर आता हूँ, प्लीज यहीं रहिएगा, कहीं जाइएगा मत। नोजू कहता है ठीक है, तुम जल्दी उसे वापस लेकर आओ। इसके बाद उसके ईयर के पास जाकर कहता है मैं ऑलमोस्ट फोर्टी का हूँ, लेकिन मैं फील कर रहा हूँ कि मैं तुम्हें कहीं भी किस कर सकता हूँ। तोगुआ ये सुनकर साई फील करता है और वो उसके शोल्डर पर अपना सर रखकर हंसने लगता है। फिर अपना बैग लेने रेस्टोरेंट के अंदर चला जाता है। इसके बाद हमें नेक्स्ट मॉर्निंग का सीन दिखाया जाता है जहां ऑफिस में नोजू की जगह पर एक न्यू बॉस आ गया था और सारे एम्प्लॉयज अपना काम कर रहे थे। तभी एक एम्प्लॉय नाकामुरा से लंच के लिए पूछता है। नाकामुरा तोगुआ से पूछने के लिए उसकी सीट की तरफ मुड़ता है। नाकामुरा देखता है कि तो वहाँ नहीं था। फिर वो कहता है तो वो फिर से चला गया। फिर नेक्स्ट सीन में हम नोजू को देखते हैं जो लंच करने के लिए एक रेस्टोरेंट में आता है जहाँ तोगुआ उसका वेट कर रहा था। तोगुआ कहता है आप लेट हो गए हैं। तोगुआ नोजू से पूछता है न्यू डिपार्टमेंट कैसा है। नोजू कहता है मेरी पूरी टीम काफी टैलेंटेड है, सब कुछ बहुत अच्छा चल रहा है। तोगुआ कहता है क्या वो मेरे से भी ज्यादा टैलेंटेड है। नोजू स्माइल करता है और पूछता है तुम लोगों का काम कैसा चल रहा है। तोगुआ कहता है सब कुछ बहुत अच्छा चल रहा है, न्यू सेक्शन मैनेजर काफी टैलेंटेड है। फिर दोनों एक दूसरी तरफ देखते हैं और हंसने लगते हैं। इसके बाद नोजू कहता है मैं जानता हूँ कि मैंने ये कहने में थोड़ी देर कर दी, मैंने ये ट्रांसफर तुम्हारी वजह से नहीं लिया है, thanks to your anti ageing process जो मैंने फील किया कि मुझे कुछ न्यू ट्राई करना चाहिए। तोगुआ कहता है मैं ये जानता हूँ और मैं खुश हूँ कि आप अपने काम को एंजॉय कर रहे हैं। फिर पूछता है टुमारो लंच के लिए कहाँ चलें। नोजू कहता है कहीं भी जब तक तुम वहाँ हो। इसके बाद हमें नोजू की वॉइस ओवर सुनाई जाती है जिसमें नोजू कहता है, मुझे पता है कल या उसके बाद या पाँच साल बाद मैं और भी ज्यादा प्यारा हो जाऊंगा। और यहीं पर ये एपिसोड और सीरीज कंप्लीट हो जाती है। तो कैसी लगी आपको ये सीरीज मुझे कमेंट करके जरूर बताना। And if you like the video like, share and don't forget the subscribe the channel. Thank you for watching. Take care, love you, bye bye.